नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। I welcome you all to the Krisat Biology channel. और हम लोगों ने पिछली बार जो डिस्कशन करा था उसी डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। और हम लोगों ने डिस्कशन करा था about prokaryotic and eukaryotic cell को, lecture number one of the cell biology. और एक बात को आप समझ लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए अपने, कि आपको अपने साथ नोट्स बनाते हुए चलना है। और दूसरी बात, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो आर्थिक स्थिति खराब होने की वजह से कोचिंग वगैरह ज्वाइन नहीं कर पाए हैं, तो उनके लिए ये फ्री लेक्चर्स दिए जा रहे हैं, पूरे फुल ऑन कंटेंट, अच्छे रिसोर्सेज के साथ, अच्छे मटेरियल के साथ, ठीक है। तो अब ये आपकी छोटी सी ड्यूटी बनती है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, ठीक है। मैं इससे होगा कुछ नहीं, इससे होगा ये कि मेरी ऊर्जा बढ़ेगी, और मेरी ऊर्जा बढ़ेगी तो मैं आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे कंटेंट्स लेकर के आऊँगा। अभी तो संकल्प लिया हूँ, पूरा ख़त्म करना है, पूरा का पूरा मुझे कोर्स ख़त्म करना है biology का। चलिए, तो बिना टाइम वेस्ट किए स्ट्रक्चर ऑफ PLASMA MEMBRANE. और I hope आप अपना नोट्स लेके अपने साथ बैठे होंगे, क्योंकि अगर आप नोट्स नहीं बना रहे हैं तो पढ़ना बिल्कुल बेकार है। खाना खाते हुए, सोते हुए, बैठते हुए ऐसे नहीं देखना है, कंसंट्रेट होकर के चेयर पे बैठी, क्योंकि तीन घंटा वहां पे जाके बैठना होगा। चलिए, structure of the PLASMA MEMBRANE बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर ये नहीं समझे आप तो समझ जाइए आप कुछ नहीं समझेंगे। आप हार्मोन नहीं समझ पाएंगे, आप किसी भी चीज़ का, किसी भी ड्रग का मैकेनिज्म नहीं समझ पाएंगे कैसे काम करती है। क्रॉस करने के लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरत पड़ती हैं, क्या क्या नहीं पड़ती हैं, उसे PLASMA MEMBRANE से ही सीखेंगे आप। समझ में आ रही है बात मैं क्या बोल रहा हूं? तो PLASMA MEMBRANE क्या होता है सबसे पहले ये जान लीजिए। PLASMA MEMBRANE को आप स्पेसिफिकली ऐसे डिफाइन नहीं कर सकते हैं, लेकिन PLASMA MEMBRANE बना किस चीज का है वही उसकी डेफिनेशन हो जाती है। क्या बोला मैंने? क्या बोला मैंने? PLASMA MEMBRANE को कभी भी आप डिफाइन नहीं कर सकते इस तरीके से, लेकिन जब आप उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स को बता देंगे तो उससे पता चल जाएगा कि PLASMA MEMBRANE होता क्या है। तो PLASMA MEMBRANE क्या होता है? जो सबस्टांस, जो ऐसा मटेरियल, ध्यान से सुनिएगा क्योंकि आर्टिफिशियली भी रेडी किया जा रहा है इसको, जो सेल मेम्ब्रेन होती है वो हम लोगों की किस चीज से बनी होती है? फॉस्फोलिपिड और एसोसिएटेड प्रोटीन्स। बात समझ में आ रही है? मैं ऐसे शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, बाकी जब इसका आपको पीडीएफ वगैरह मिलेगा टेलीग्राम में, तो जो अभी ऐसे नहीं दूंगा, सब एक साथ दूंगा मैं, ऐसे नहीं कि अभी पढ़ा दिया तो फिर दे दूंगा, ऐसे नहीं। लेक्चर वन टू करके आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे, पैनिक होने की जरूरत नहीं है। फॉस्फोलिपिड और एसोसिएटेड प्रोटीन्स से सेल मेम्ब्रेन बना होता है, उसी को PLASMA MEMBRANE बोलते हैं।
तो एसोसिएटेड प्रोटीन्स को हम लोग इस लेक्चर में नहीं समझेंगे, इतना आसान भी नहीं है प्रोटीन्स को जो है एक ही लेक्चर में और फॉस्फोलिपिड के भी कंटेंट को एक ही चीज़ में जो है समराइज करके दे देना, ठीक है। अब आप लोग एक बात सुने होंगे, बचपन से पढ़ते आ रहे होंगे, अभी तक पढ़ते आ रहे होंगे कि जो PLASMA MEMBRANE होती है, जो सेल मेम्ब्रेन होती है, वो एक डबल लेयर का मॉलिक्यूल होता है। बात समझ में आ रही है मैं क्या कह रहा हूं? इसीलिए हम लोग उसको लिपिड बाई लेयर बोलते हैं। इस तरीके से कुछ अरेंजमेंट देखा होगा आपने, एक तो ये इस तरीके से, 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 ठीक। अब मैं दूसरे वाले को जो है मैं दूसरे कलर से बना देता हूं ताकि माफ कीजिएगा, ये जो फॉस्फोलिपिड है, एक सेकंड, ये जो फॉस्फोलिपिड है ये भी इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, और ये जो आपका दूसरा वाला स्ट्रक्चर है इसमें आपने कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर देखा होगा। मैं PLASMA MEMBRANE के कॉन्स्टिट्यूएंट की बात कर रहा हूं, PLASMA MEMBRANE की बात कर रहा हूं मैं, किस चीज का बना होता है मैं उसको बना रहा हूं। ध्यान से देखिएगा, अगर ये नहीं समझ पाए तो रिसेप्टर नहीं समझ पाएंगे, रिसेप्टर नहीं समझ पाए तो आप सिग्नलिंग नहीं समझ पाएंगे, और सिग्नलिंग नहीं समझे तो पूरी एंडोक्राइनोलॉजी खत्म हो जाएगी। और इजी भी मत समझिएगा इस चीज को, क्योंकि जिस चीज को आप इजी समझ के छोड़ रहे थे ना वही क्वेश्चन में आ गया और उसी को आप सॉल्व नहीं कर पाए, और जब सॉल्व नहीं कर पाए तो आपको ऐसा लगा कि आपको कुछ आ ही नहीं रहा है, बल्कि आपको सब आ रहा था। इजी समझ के जिसको आप, आपने छोड़ दिया था, मैं फिर से बोल रहा हूं, each and everything is important, किसी भी चीज को आप छोड़िएगा मत, very important, not important, very important, छोड़िएगा मत। क्या पता जिसको छोड़ के जा रहे हैं उसी सवाल बन जाए। इस बार जैम का पेपर देखा ना आपने, 2023 की बात मैं बात कर रहा हूं, कम ज्यादा कम ज्यादा करते करते 70 तक पहुंच जा रहे हैं, और 70 नंबर पाने के बाद भी बच्चे कह रहे थे सर मेरा सिलेक्शन हो जाएगा कि नहीं। सोच लीजिए कितना हाईएस्ट गया था। और ये सिर्फ और सिर्फ जैम का लेक्चर है, इससे ये मत समझिएगा कि आपका सीयूईटी निकल जाएगा। सीयूईटी अलग लेवल का गेम खेलती है, गेट भी अलग लेवल का गेम खेलता है, एम्स एमएससी अलग लेवल का गेम खेलता है। तो जैम की नोट्स अलग से बननी चाहिए। PLASMA MEMBRANE में जो ये वाला स्ट्रक्चर है इसको हम लोग बोलते हैं फॉस्फेट ग्रुप, और इसको हम लोग बोलते हैं फैटी एसिड। दोनों मिला करके क्या बनता है? फॉस्फोलिपिड। क्या बनता है? फॉस्फोलिपिड। अब सवाल यह है कि क्यों इस अरेंजमेंट में, क्यों इस फैशन में ये अरेंज्ड है अपसाइड डाउन? ध्यान से देखिए, इसका सिंपल सा रीजन यह है कि ये जो फॉस्फेट ग्रुप होता है, आप खुद सोचिए फॉस्फेट का फॉर्मूला क्या होता है, पीओ फोर के ऊपर टू माइनस। मैं समझता हूं इतनी केमिस्ट्री तो आती होगी, बहुत लोग ने टारगेट ही इसलिए किया है कि भाई ठीक है ये बात जान लो, बिना केमिस्ट्री के biology भी नहीं कर पाओगे, सिलेक्शन तो छोड़ दो, अब तो मैथ भी पढ़ना पड़ेगा। जो बात बोल रहा हूं सच बोल रहा हूं, खराब लग सकती है लेकिन बहुत सच बात कर रहा हूं मैं।
फॉस्फेट ग्रुप बाहर की तरफ होता है और इसके ऊपर चार्ज होता है तो ये पोलर होता है। और बचपन में एक और कहावत पढ़े होंगे आप, इस स्टेटमेंट को याद रखिएगा जो लिख रहा हूं, लाइक डिसॉल्व्स लाइक। बहुत जरूरत पड़ने वाली है इसकी यहां पे, अभी समझाता हूं कैसे। तो फॉस्फेट जो होता है दोस्तों वो पोलर होता है, लेकिन ये जो नीचे वाला आप कंपाउंड देख रहे हैं इसको बोलते हैं फैटी एसिड, और ये जो फैटी एसिड होती है ये नॉन पोलर होती है, नॉन पोलर होती है। एक बार फिर से रिवाइज कर रहे हैं हम लोग, structure of the plasma membrane में हम लोग फॉस्फोलिपिड और एसोसिएटेड प्रोटीन्स को पढ़ेंगे। एसोसिएटेड प्रोटीन्स को हम लोग अभी नहीं पढ़ेंगे, अभी हम लोग फॉस्फोलिपिड के ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं। जो PLASMA MEMBRANE होती है वो इस तरीके से अपसाइड डाउन अरेंजमेंट होता है इसका। तो फॉस्फेट ग्रुप जो होता है वो आउटसाइड अरेंज होता है और ये जो फैटी एसिड होता है ये इनवर्ड होता है। क्यों ये आउटसाइड है भाई? Why phospho phosphate group is outside? क्यों? क्योंकि आप इस तरीके से अगर आप सेल को बनाते हैं, इसी सेल के ऊपर है भाई, इस तरीके से अरेंज होती है, ध्यान से देख लेना, इस तरीके से होती है और इस तरीके से ये अरेंज होता है फॉस्फोलिपिड। तो अब आप खुद लॉजिक लगाइए कि सेल के बाहर का जो कंपार्टमेंट होगा, सेल के बाहर का जो स्ट्रक्चर होगा, जिसको हम लोग बड़ी प्यारी भाषा में एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स बोलते हैं, ECM, extra cellular matrix. तो एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स जो होता है ये H2O होता है, ये पोलर होता है। तो पोलर के सामने देखिए हेड किया हुआ है, लाइक डिसॉल्व्स लाइक। बात समझ में आ रही है? एक बार फिर से मैं बोलूंगा, लाइक डिसॉल्व्स लाइक के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखिए तो ये जो पोलर मॉलिक्यूल है पानी, इसी से तो इंटरेक्ट कर रहा है इसका हेड, इसीलिए ये बाहर की तरफ अरेंज होता है। और सेल की तरफ, सेल के अंदर का स्ट्रक्चर देखो क्या है, सेल के अंदर भी तो पानी होता है। सेल साइटोसोल जो होता है वो भी तो पोलर होता है, उसके अंदर भी पानी, सेल के बाहर भी पानी, इसलिए बाहर भी पानी H2O और इधर अंदर भी पानी H2O। तो ये जो पोलर वाला, जो सिर वाला इसका रीजन है ना सर, इसका हेड, हेड ये पानी को फेस करता है। क्यों? क्योंकि पोलर का पोलर से इंटरेक्शन होता है, पोलर का पोलर से इंटरेक्शन होता है, नॉन पोलर का नॉन पोलर से इंटरेक्शन होता है। तो नॉन पोलर में आप देख सकते हैं ये इसके जो पैर हैं ये तो नॉन पोलर हैं, तो नॉन पोलर देखो अपने साथ एक साथ इंटरेक्ट करने लगे। जो नॉन पोलर वाले इसके पैर हैं वो अपने साथ इंटरेक्ट करने लगे। तो लाइक डिसॉल्व्स लाइक का कंसेप्ट को जब आप देखेंगे, फिर खाना खा रहे हैं आप लोग, फिर बेड पे लेटे हुए हैं, बैठ जाइए, बैठ जाइए, रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे, जैम की लड़ाई अब इतनी आसान नहीं रह गई है।
बीस सीट बाईस सीट, एक एक सीट के लिए फाइट हो रही है। सीरियस हो जाइए, दूसरा टीचर कोई डांटेगा नहीं, स्ट्रिक्टली कह रहा हूं, take the competition very seriously. Plasma membrane में लाइक डिजॉल्व्स लाइक के फॉर्मूले को अगर देखा जाए तो फॉस्फेट ग्रुप हमेशा से पानी को फेस करता है, चाहे वो एक्स्ट्रा सेलुलर में फेस करे चाहे वो अंदर की तरफ फेस करे। और अंदर की तरफ जो आप, अ, फैटी एसिड का जो अरेंजमेंट देख रहे हैं वो नॉन पोलर है, इसलिए वो एक दूसरे को अपने साथ अरेंज किया हुआ है। चूंकि वो एक दूसरे को अपने साथ अरेंज किया हुआ है इसलिए इसका स्ट्रक्चर अपसाइड डाउन में आपको दिखता है। फॉस्फेट पानी की तरफ इंटरेक्ट कर रहा होता है, ये स्ट्रक्चर रिवर्स भी हो जाता है। लाइपोसोम जब बनाएंगे ना तो आपको बताएंगे, लेकिन कब समझाएंगे? ड्रग डिलीवरी सिस्टम में समझाएंगे। अभी समझने की जरूरत नहीं है, अभी सिर्फ इतना जानिए, बेसिक ही जानिए। जब उसकी जरूरत पड़ेगी तो वो भी समझा दूंगा मैं। आगे बढ़िए। अगली बात यह है कि जब आप अरेंजमेंट देख रहे होते हैं PLASMA MEMBRANE का, जब वाटर सॉल्युबल स्ट्रक्चर देख रहे हैं आप, उसके साथ इंटरेक्ट कर रहा है, लाइक डिसॉल्व लाइक के कॉन्सेप्ट को समझते हैं, तो चलिए मैं यहाँ पे एक सेल को नहीं, अब मैं बार बार उस PLASMA MEMBRANE को नहीं बनाऊंगा, आप सेल के इस स्ट्रक्चर को देखिए। तो जब आप इस सेल के एक स्ट्रक्चर को देखेंगे तो आपको क्या पता चलेगा, PLASMA MEMBRANE जो होती है, मैं थोड़ा सा स्ट्रक्चर बना लेता हूं। PLASMA MEMBRANE जो होती है वो फॉस्फोलिपिड के जो अरेंजमेंट से बनी होती है इस तरीके से, वो आप देखेंगे तो फ्लूइडिटी शो करती है। फ्लूइडिटी, वो फ्लूइडिटी क्यों हो रही है, वो फ्लूइडिटी क्यों हो रही है, आखिर वो फ्लूइड नेचर क्यों शो कर रही है, आपको इस बात को भी समझना पड़ेगा। उसके बाद मैं आपको प्रोटीन्स के बारे में समझाऊंगा, क्योंकि जो फ्लूइडिटी है वो इसलिए जरूरत होती है फ्लूइडिटी की। सपोज करिए कि जैसे आपने आपके बीटा सेल्स जो होते हैं जो इंसुलिन रिलीज करते हैं पेनक्रियाज के अंदर, बात को समझिएगा। सपोज करिए यहां पर आपकी इंसुलिन है, ये आपका, मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूं, ये आपकी बीटा सेल है। सपोज करिए जो मैंने सेल बनाया है बीटा सेल है, वो इंसुलिन को बना रही है। इंसुलिन को एक वेसिकल में पैक किया जाता है, इंसुलिन को एक वेसिकल में पैक किया जाता है, और जब पैक किया जाता है तो वो चली जाती है PLASMA MEMBRANE के ऊपर। PLASMA MEMBRANE के ऊपर जाने के बाद ये फ्यूज हो जाती है। पूरा मैकेनिज्म समझाऊंगा एंडोक्राइनोलॉजी में। Insulin, beta cells, islets of Langerhans, alpha cells, glucagon, सब समझाऊंगा। फ्लूइडिटी क्यों जरूरत होती है पहले ये तो जान लो। तो ये जो आप एंडोसाइटिक जो वेसिकल देख रहे हैं आप, इस वेसिकल में इंसुलिन पैक हो चुकी है। अब इंसुलिन यहां से PLASMA MEMBRANE से फ्यूज होकर के निकलती है इस तरीके से। इस प्रोसेस को बोलते हैं एक्सोसाइटोसिस। क्या बोलते हैं? एक्सोसाइटोसिस।
लेकिन अगर सपोज करिए ये बैक्टीरियल सेल है कोई, ये एक टिपिकल कोई बैक्टीरियल सेल है और ये आ रही है इस सेल को इन्फेक्ट करने के लिए। क्या करने आ रही है? सेल को इन्फेक्ट करने के लिए। तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसके अंदर मैक्रोफेजेस होते हैं। मैक्रोफेज क्या करेंगे? इसको इनगल्फ कर लेंगे। क्या कर लेंगे? इनगल्फ कर लेंगे। तो जब इनगल्फ कर लेंगे तो इसको अपने अंदर ले जा करके अब प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन या फिर आप लाइसोसोम में अटैक होता है, फैगोलाइसोसोम बनता है, क्या प्रोसेस होती है वो सब छोड़िए, बस जानिए कि लाइसोसोम में जाने के बाद इसको खत्म कर दिया जाता है। इसको क्या बोलते हैं? एंडोसाइटोसिस। बस अगर फ्लूइडिटी नहीं होती PLASMA MEMBRANE के अंदर, अगर फ्लूइडिटी नहीं होती PLASMA MEMBRANE के अंदर, तो आप सोचिए क्या एंडोसाइटोसिस और एक्सोसाइटोसिस हो पाता? नहीं हो पाता, बिल्कुल नहीं हो पाता। रिपीटिंग, एक्सोसाइटोसिस और एंडोसाइटोसिस नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? अगर मेम्ब्रेन फ्लूइडिटी नहीं होगी। इसलिए फ्लूइडिटी का होना जरूरी है। क्या है फ्लूइडिटी? ये तो जान गए कि उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, पर फ्लूइडिटी क्या है? फ्लूइडिटी जब आप देखते हैं कि इसमें जो मेम्ब्रेन का जो स्ट्रक्चर है वो अपने आप को परिस्थिति के अनुसार ढालने लगे, उसको हम लोग फ्लूइडिटी बोलते हैं। मेम्ब्रेन आई, उस हिसाब से अपने आप को एडजस्ट किया, बाहर फेंक दिया, एक्सोसाइटोसिस, अंदर लिया एंडोसाइटोसिस। तो क्या हो गया इतने में? PLASMA MEMBRANE खत्म। कहानी तो अब शुरू होगी, कहानी तो अब शुरू होगी, ध्यान से देखिएगा। यह है आपका PLASMA MEMBRANE, ये एक सेल है। अब सपोज कर लेना यहां पे PLASMA MEMBRANE है, ढेर सारे बने हुए हैं फॉस्फोलिपिड्स। अब तुम एक बात बताओ मुझे, सोच करके बताना, मैं इस तरीके से दो ठो बनाया हूं, अब तुम अपने लॉजिक से बताना, मैं कुछ ज्यादा इसमें कहूंगा नहीं, खुद से सोचना। ये स्ट्रक्चर जो है, ये फॉस्फेट ग्रुप जो है, ये कैसा है? पोलर है, बिल्कुल पोलर है। इसका पैर नॉन पोलर है, बिल्कुल नॉन पोलर है। तो क्या चार्ज मॉलिक्यूल PLASMA MEMBRANE को क्रॉस कर सकता है? सोच के बताना, क्या कोई चार्ज मॉलिक्यूल PLASMA MEMBRANE को क्रॉस कर सकता है? कर सकता है, छोटा हो तो साइज, लेकिन अगर ज्यादा हाईली पोलर हो, याद रखना स्टेटमेंट बना के दे दिया जाएगा ना, वहीं पे गलती होगी। लेकिन अगर हाईली पोलर हो कोई सब्सटेंस तो क्या वो क्रॉस कर सकता है? बिल्कुल नहीं कर सकता, हाईली नॉट अलाउड, एकदम नहीं हो सकता। जैसे glucose C six H twelve O six, पागल हो जाओगे, इतने ज्यादा इसके अंदर हाइड्रोक्सिल ग्रुप होते हैं। स्ट्रक्चर बना के देख लो, C H two O H, C एक दो तीन चार पाँच छः, सी एच टू ओ एच। यहाँ पे आप जब बनाएँगे इस चीज को तो यहाँ पे H O H, third number पे configuration change, O H H H O H, how many chiral carbons? Biochemistry पढ़ाऊँगा तो सब बताऊँगा। चार, देख लो इतने ज्यादा पोलर चार्जेस हैं यहाँ पे, देख लो ओ एच माइनस, ओ, अ, सॉ-, माफ कीजिएगा, ओ एच माइनस, इसको मैं मिटा दूँ, not here, O H minus, O H minus, O H minus, highly polar charge है, ग्लूकोज नहीं अलाउ होगा। क्या ऑक्सीजन अलाउ होगा? क्या कार्बन डाइऑक्साइड अलाउ होगा? जितने भी छोटे गैसियस मॉलिक्यूल्स हैं जो डिफ्यूज हो सकते हैं वो इसके अंदर एंट्री ले लेंगे, आराम से ले लेंगे। अब तुम लोग बताना, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड में से कौन पहले जा सकता है? तो सबसे पहली बात, कौन से कंपाउंड जा सकते हैं, कौन से मॉलिक्यूल्स जा सकते हैं? तो जिनकी, जिनकी मैं उनके नाम लिख रहा हूँ जो जा सकते हैं, which can cross plasma membrane, कौन कौन है? जिनके ऊपर चार्जलेस है, जिनकी साइज लेस है, जिनका मॉलिक्यूलर वेट लेस है। तो अपोजिट कर दो, जिसके ऊपर चार्ज बहुत ज्यादा है वो नहीं जाएँगे, जिनकी साइज बहुत ज्यादा है वो नहीं जाएँगे, जिनका मॉलिक्यूलर वेट बहुत ज्यादा है वो नहीं जाएँगे। तो फिर जाएँगे कौन? जिनकी चार्ज कम है, जिनकी साइज कम है, जिनका मॉलिक्यूलर वेट कम है, जो नॉन पोलर हैं। ध्यान से सुनेंगे आप लोग, जो नॉन पोलर हैं, जो नॉन पोलर हैं वही सिर्फ जा सकते हैं। पोलर जाएँगे क्या? पोलर नहीं जाएँगे। पोलर देखिए ना, इंटरेक्ट किए यहाँ पे, पोलर यहाँ पे इंटरेक्ट किए फॉस्फोलिपिड के ऊपर और रुक गए वहीं पे, रिपेल हो गए, क्योंकि चार्ज है तो रिपेल्ड हो गया। तो ध्यान से देखेंगे अब आप लोग, जो अब खुद से देखना, यहाँ पे समझना, जो PLASMA MEMBRANE अपने ऊपर, जो PLASMA MEMBRANE अपने ऊपर रिसेप्टर को रखती है, इसका मतलब उसका जो लाइगेंड होगा वो PLASMA MEMBRANE क्रॉस नहीं कर पाता होगा। जैसे एपिनेफ्रिन, एग्जांपल लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन कभी भी क्रॉस नहीं कर सकता, एपिनेफ्रिन कैन नेवर क्रॉस, क्योंकि साइज बड़ी होती है, पेप्टाइडल नेचर का होता है, तो नहीं जा सकता। Simple logic.
क्या प्रोटीन्स जा सकते हैं? नहीं जा सकते। क्या कोई भी जो ज्यादा मॉलिक्यूलर, क्या ग्लूकोज जा सकता है? ग्लूकोज नहीं जा सकता। क्यों? क्या इंसुलिन जा सकता है? इंसुलिन नहीं जा सकता। पेप्टाइडल नेचर, वेट ज्यादा चार्ज ज्यादा, ग्लूकोज वेट ज्यादा चार्ज ज्यादा, प्रोटीन वेट ज्यादा चार्ज ज्यादा, epinephrine weight and charge more, तो ये PLASMA MEMBRANE को क्रॉस नहीं कर सकते। तो कौन से नेचर ऑफ, अ, अ, जो सब्सटेंसेस हैं वो क्रॉस कर सकते हैं? एक सेकंड में पेन का कलर चेंज कर लूं, ग्रीन दिस टाइम। तो जो स्टेरॉयडल नेचर के होंगे वो आराम से चले जाएंगे। क्यों? क्योंकि आप देखिए ये जो फैटी एसिड है ये आराम से इनके साथ लिंक कर लेगी यहां पे। तो जो स्टेरॉयडल हार्मोन्स होते हैं, जो स्टेरॉयडल हार्मोन्स होते हैं वो आराम से क्रॉस कर सकते हैं क्योंकि उनकी साइज छोटी होती है, क्योंकि उनकी साइज छोटी होती है, क्योंकि उनका वो नॉन पोलर होते हैं। इसलिए हमेशा नॉन पोलर मॉलिक्यूल को आप लोग देखेंगे तो वो हमेशा सेल के अंदर पाए जाते हैं। कहां पाए जाते हैं? अंदर। अब डिपेंड कर सकता है, वो न्यूक्लियस के भी ऊपर हो सकता है और वो साइटोसोल में भी हो सकता है। बात समझ में आ रही है मैं क्या कह रहा हूं? Very important point, each and every point is very very important, you can not leave. जिस चीज को आप छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, वही सवाल बन के आएगा कल को। क्या बोला मैंने? प्रोटीन्स जो होते हैं, जो हाईली चार्ज होते हैं, जिनका मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा होता है, वो कभी भी PLASMA MEMBRANE को क्रॉस नहीं कर सकते। वहीं जो नॉन पोलर होते हैं, जिनकी साइज छोटी होती है, वो आराम से PLASMA MEMBRANE को क्रॉस कर सकते हैं। जैसे स्टेरॉइडल हार्मोन्स, पूरा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पढ़ाऊंगा। अब वो स्टेरॉइडल हार्मोन्स कुछ न्यूक्लियस में जाके काम करते हैं और कुछ साइटोसोल में काम कर सकते हैं, लेकिन आए तो सेल के अंदर ही ना भाई। बस बात खत्म। अब ये जो, अ, आपने जो फॉस्फोलिपिड बनाया है, जो आपने इस तरीके से मैंने जो फॉस्फोलिपिड बनाया था, अब आप इस चीज को ध्यान से देखेंगे, देखना जरूरी है इस चीज को। ये किस चीज के बने होते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे क्वेश्चन बन चुका है, पहले भी बनता है, आया है, अभी भी बन रहा है और आगे भी बनेगा। लिख के ले लो, बनेगा, पक्का बनेगा, देख लेना। घुमा फिरा के कहीं ना कहीं इधर उधर से बना ही देंगे ये लोग। और मेरी प्रेडिक्शन बड़ी स्ट्रांग होती है, वीडियोज उठा करके देख लेना, बहुत स्ट्रांग प्रेडिक्शन करता हूं मैं।
तो इस चीज को बहुत ध्यान से देखना कि ये जो फॉस्फोलिपिड और फैटी एसिड का जो अरेंजमेंट था, कुछ जो है अब देखोगे ना तो तुम जब किताबें पढ़ोगे ना तो कहोगे लिपिड एसिमेट्री, तुम देखोगे ना तो उसमें लिखा रहता है लिपिड एसिमेट्री, फॉस्फोलिपिड एसिमेट्री। ये जो अब देख रहे हो मैं अजीब सा नहीं बनाया हूं, ये जानबूझ के गंदा नहीं बनाया हूं, मुझे बनाने का मन नहीं कर रहा है। ये एसिमेट्रिक होते हैं, बाहर कुछ ज्यादा अच्छे से अरेंज होंगे, कुछ बेकार तरीके से अरेंज होंगे। इस चीज को ध्यान से देखना। तो जो बाहर की तरफ अरेंज होते हैं, अब मैं कुछ नाम लिखने वाला हूं, ये जो फॉस्फोलिपिड है बाहर की तरफ जो अरेंज होते हैं उनको कुछ और नाम दिया जाता है। ये जो बाहर की तरफ अरेंज होते हैं उनको कुछ और नाम दिया जाता है, जो अंदर की तरफ अरेंज होते हैं उनको कुछ और नाम दिया जाता है। तो जो फॉस्फोलिपिड, जो फॉस्फोलिपिड बाहर की तरफ अरेंज होते हैं आउटसाइड, उनके नाम क्या है? फॉस्फोटिटाइडल कोलिन। ध्यान से लिख लो, आएगा सवाल, ग्राफ बना के दे देगा, ग्राफ समझते रहना फिर। फॉस्फोटिटाइडल कोलिन बाहर प्रेजेंट होता है, आउटसाइड लिखा है ना मैंने, आउटसाइड। स्फिंगोमाइलिन, नाम लिखोगे क्या? स्फिंगोमाइलिन। और फॉस्फोलिपिड जो अंदर की तरफ अरेंज होते हैं, इनसाइड, जो अंदर की तरफ अरेंज होते हैं, उनका नाम लिखो phosphatidyl ethanolamine, phosphatidyl serine, phosphatidyl inositol. क्या बोला मैंने? फॉस्फोलिपिड की अरेंजमेंट इक्वल नहीं अनइक्वल होती है, इसीलिए इसको हम लोग फॉस्फोलिपिड एसिमेट्री बोलते हैं। और एसिमेट्री जब बोलते हैं तो जो आउटर साइड में अरेंज होंगे उनको हम लोग क्या बोलेंगे? फॉस्फेटिडाइडल कोलिन, स्फिंगोमाइलिन। और जो फॉस्फोलिपिड जो अंदर की तरफ अरेंज होते हैं उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Phosphatidyl ethanolamine, phosphatidyl serine, phosphatidyl inositol. कैसे याद करेंगे सर? सर अब कोई तरीका बता दीजिए जिससे याद किया जाए। बिल्कुल बताएंगे, क्यों नहीं बताएंगे, इसीलिए तो आप आए हमारे चैनल पे। कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। Instagram पे पूछो, कमेंट सेक्शन में पूछो, बाकी जगह मैंने ब्लॉक कर रखा है, मतलब चीजें बंद कर रखी हैं। व्हाट्सएप व्हाट्सएप ये सब मैं नहीं करता हूं, WhatsApp, Gmail and all those. Comment section है ताकि सबको क्वेश्चन दिखाई दे। Instagram कोई पर्सनल बात, सिलेक्शन नहीं हो रहा है, क्या रीजन है, वो आप पूछ सकते हैं बड़े आराम से। ये सब, ये सब काम नहीं करते हैं हम। व्हाट्सएप पे ग्रुप बना दिए और फिर परेशान किए हुए हैं, ये आ रहा है वो आ रहा है, जो भी है अपडेट यहाँ पे मिलेगी। अगर कंटेंट नहीं है महीनों तक वीडियो नहीं बनाता हूं मैं, यहां समाज सेवा के लिए आया हूं मैं। समझ में आई बात? तो फॉस्फेटिडाइडल इनोसाइटॉल सेरीन कैसे याद करें आप? फॉस्फोलिपिड जो होती है जो आउटसाइड अरेंज होती है उसको फॉस्फेटिडाइडल कोलिन और स्फिंगोमाइलिन बोलते हैं। अब तुम मुझे एक बात बताओ, फॉस्फेटिडाइडल कोलिन का सी ले लो और स्फिंगोमाइलिन का एम ले लो। क्या बोला मैंने? फर्स्ट ट्रिक बता रहा हूं। फॉस्फेटिडाइडल कोलिन का सी ले लो और स्फिंगोमाइलिन का एम ले लो।
और यहाँ से जो इनसाइड में जो PLASMA MEMBRANE में जो फॉस्फोलिपिड का अरेंजमेंट होता है, यहाँ से आइनोसाइटॉल को उठा लो आई, और यहाँ से फॉस्फोटिटाइडल सीरीन का एस उठा लो, फॉस्फोटिटाइडल इथेनोलामीन का ई उठा लो, फॉस्फोटिटाइडल सेरीन का एस उठा लो। अब तुम कुछ बताओ, मेरे को एक बात बताना, मेरे को ढंग से देख करके बताओ एक चीज, जो मैं पूछ रहा हूं सिर्फ उसका आंसर मिलना चाहिए, इतना तो तुम लोगों को पता ही होगा, ऐसा नहीं है कि ये बात नहीं पता होगी तुम लोगों को। सीएम के अंडर में काम करते हैं आईएएस। देखो ये स्टेटमेंट गलत होगा बोलना, सीएम जो ऑर्डर्स देते हैं वो आईएएस उसका पालन करते हैं। समझ में आई बात? तो सीएम जो होता है वो ऊपर होते हैं, सीएम जो होता है वो ऊपर होता है, बात समझ में आई? सीएम जो होता है वो ऊपर, तो आउटसाइड कौन हो गया? फॉस्फेटिडाइडल कोलिन और स्फिंगोमाइलिन। और उनके अंडर काम कौन करते हैं? उनके, उनके नीचे जो काम करते हैं वो कौन होते हैं? आईईएस, आईएएस ऑफिसर्स होते हैं। आप आईईएस समझ जाइए। हालांकि इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज भी एक होती है, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज भी एक होती है, लेकिन आप इससे ये याद रखिए कि सीएम जो होता है वो आउटसाइड ऊपर, ऐसा कुछ मत समझ लेना दबाव बनाते हैं, ऐसा कुछ नहीं, ये सब यहाँ पे पॉलिटिक्स क्लास नहीं चल रही है, यहाँ पे lifescience चल रहा है, वो समझा रहा हूँ आपको। तो जो सीएम होते हैं वो आईईएस को ऑर्डर्स देते हैं, तो सीएम ऊपर हुआ, आईईएस नीचे हो गया, यानी कि अंदर, अंदर IES inositol, ethanolamine, serine, phosphatidyl serine, और फॉस्फोलिपिड में जो आउटसाइड जो प्रेजेंट होते हैं phosphatidyl choline, CM, CM phosphatidyl choline बाहर, और M sphingomyelin M, CM chief minister. ऐसे याद रखिएगा इस चीज को। तो मैंने बोला था कि PLASMA MEMBRANE जो होते हैं वो दो तरीके के बने होते हैं, एक तो फॉस्फोलिपिड के और एक जो बने होते हैं वो क्या होते हैं, एसोसिएटेड प्रोटीन्स। तो अब एक बात आप जानिए कि जब आपने PLASMA MEMBRANE को यहां पर देखा तो PLASMA MEMBRANE के स्ट्रक्चर में आप देख रहे होंगे ये, ये जो PLASMA MEMBRANE का जो स्ट्रक्चर बना हुआ है ये सिर्फ इतने का ही नहीं बना होता, इसके बीच में और भी एक मॉलिक्यूल होता है, बड़ा अच्छा सा मॉलिक्यूल है, तंग किया रहता है इन सबों को। इसको बोलते हैं हम लोग, इस तरीके से अरेंज होता है, इस तरीके से, इसको बोलते हैं दोस्तों हम लोग कोलेस्ट्रॉल। क्या बोलते हैं? कोलेस्ट्रॉल। अब तुम लोग खुद बताओ, कोलेस्ट्रॉल में OH माइनस लगा होता है, तो कोलेस्ट्रॉल में OH माइनस, तो जो OH माइनस होता है ना वो हमेशा से फॉस्फेट की ग्रुप की तरफ रहता है, यानी कि ये जब इस तरीके से आप फॉस्फोलिपिड बनाएंगे इस तरीके से, तो इस तरीके से जो अरेंजमेंट होता है ना, यहां पे कोलेस्ट्रॉल है और यहां पे क्या है उसका OH ग्रुप, कोलेस्ट्रॉल में OH ग्रुप लगा होता है, तो OH तो पोलर हो गया, तो OH जो होता है वो इसके हेड की तरफ होता है फॉस्फोलिपिड की। बस इतना जानो कि फॉस्फोलिपिड के जो पैर होते हैं फैटी एसिड, उस फैटी एसिड के पास कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं बहुत सारे। बात समझ में आई? और वो जो कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं वो कभी-कभी इसको जमा देते हैं। ध्यान से देखना, जो नारियल का तेल जो तुम लोग लगाते हो सर्दियों में, धूप में रख दो गल जाएगा। फिर वही जो जब ठंडी हो जाती है, जब पूरा, अभी तो गर्मी चल रही है इस वक्त, तो ठंडी का बात भी करना बहुत वो होगा। जब ठंडी चल रही होती है तो जब ठंडी चल रही होती है तो उसमें ध्यान से देखिएगा वो जम जाता है। क्यों? कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल स्टैटिक कर देते हैं। अभी सैचुरेशन और अनसैचुरेशन समझाता हूं तो उसमें उससे वो भी एक कारण होता है, वो भी समझाता हूं मैं आपको कैसे होता है। बात समझ में आई? फॉस्फोलिपिड, फॉस्फेट और लिपिड दो ग्रुप का बना हुआ है PLASMA MEMBRANE. उसके बाद आप देखेंगे कि कुछ फॉस्फोलिपिड में एसिमेट्री देखने को मिलती है। जो आउटर अरेंज होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? फॉस्फेटिडाइडल, अभी बताया हूं, सीएम ऊपर काम करता है, फॉस्फेटिडाइडल सीएम, स्फिंगोमाइलिन, स्फिंगोमाइलिन काम करता है, और फॉस्फेटिडाइडल कोलिन, और आईईएस यानी नीचे काम जो, जो इनसाइड रहता है, phosphatidyl inositol, phosphatidyl ethanolamine, phosphatidyl serine, ये सब काम करते हैं। तो और एक मैंने एक चीज समझाई, कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल जो होता है वो बीच में होता है, फैटी एसिड के पैरों के बीच में। बात समझ में आई? तो ये जो कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल होता है वो हमेशा से उसके बीच में होता है, और जो OH माइनस ग्रुप रहता है कोलेस्ट्रॉल का, OH माइनस ग्रुप, वो हमेशा फॉस्फेट ग्रुप से लिंक होता है, यानी फॉस्फेट ग्रुप की तरफ फेस कर रहा होता है, क्योंकि मैंने पहले ही बोला था लाइक डिसॉल्व लाइक। बात समझ में आई? तो अब मुझे खुद सोच करके बताओ कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं, मुझे ध्यान से सोच करके बताना कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि फ्लूइडिटी को अफेक्ट करते हैं। पहला तो टेम्परेचर। अब मुझे खुद सोच करके बताओ, जब टेम्परेचर होगा, जब टेम्परेचर होगा, ये देखो इस तरीके से मैंने ढेर सारे फॉस्फोलिपिड यानी arrangement of the PLASMA MEMBRANE बनाया। तो जब मैं टेम्परेचर इंक्रीज करूंगा, टेम्परेचर जब मैं इंक्रीज करता जाऊंगा तो तुम खुद सोचो इसके पैरों में मूवमेंट कितनी तेज हो जाएगी। यानी टेम्परेचर बढ़ाने से फ्लूइडिटी क्या होती है, ध्यान से सुन लो मेरी बात, टेम्परेचर बढ़ाने से फ्लूइडिटी बढ़ जाती है। Temperature is directly proportional to the fluidity. वहीं टेम्परेचर अगर घटा दोगे तो फ्लूइडिटी क्या होगी, घट जाएगी। बात समझ में आई? अब जब मैं आपको फैटी एसिड पढ़ा रहा हूंगा लिपिड्स वाले सेक्शन में, तो मैं आपको एक और चीज बताऊंगा कि एक सैचुरेटेड फैटी एसिड होती है और एक अनसैचुरेटेड फैटी एसिड होती है। जो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड होती है ना, उसके अंदर किंक बढ़ जाता है। बात समझ में आई? ये कुछ लंगड़े टाइप का हो जाता है। अब तुम खुद बताओ, जो सैचुरेटेड फैटी एसिड है वो ज्यादा फ्लूइडिटी बढ़ाएगी या जिसका पैर टूटा हुआ है वो फ्लूइडिटी बढ़ाएगा? ऑब्वियस सी बात है, जो लंगड़ा किस्म का है, जिसके अंदर किंक प्रेजेंट है, जो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है, ये सैचुरेटेड से एस, ये अनसैचुरेटेड से यूएस, अनसैचुरेटेड। ऑब्वियस सी बात है, जिसका पैर टूटा हुआ है, अनसैचुरेशन, अनसैचुरेशन क्या करता है, फ्लूइडिटी को बढ़ा देता है। लंगड़ा आदमी ऑब्वियस सी बात है ज्यादा जगह घेरते हुए चलेगा, थोड़ा सा थोड़ा सा स्पेस लेगा। बात समझ में आई?
तो लेग अच्छे से उसके मूव नहीं कर पाते हैं। ये जो लेग है ना इसका, जिसमें किंक आ गई है, यहाँ इसी किंक पे देखोगे डबल बॉन्ड होता है, समझाऊँगा मैं, बस इतना समझ लो किंक की वजह से जो है डबल बॉन्ड पड़ जाता है उसको, जिसको हम लोग अनसैचुरेशन बोलते हैं, डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन। तो जितना ज्यादा अनसैचुरेशन बढ़ेगा उतनी ज्यादा फ्लूइडिटी बढ़ेगी, जितना ज्यादा, अ, टेम्परेचर बढ़ाओगे उतनी ज्यादा फ्लूइडिटी बताओगे। लेकिन मेरी एक बात ध्यान से समझ लो, बैठा लो एकदम ढंग से जो मैं बता रहा हूं। बीच में अगर तुम इसके कोलेस्टेरॉल मॉलिक्यूल रख दोगे, बीच में इसके पैरों के बीच में अगर कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल रख दोगे, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर दीजिए, अगर आप इसके बीच में एक कोलेस्ट्रॉल के मॉलिक्यूल को रख देंगे पैरों के बीच में, तो फ्लूइडिटी घड़े, भटेगी, अ, घड़े, अ, घटेगी या बढ़ेगी? खुद सोच करके बताइए, घटेगी या बढ़ेगी? कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल को रखोगे तो ऑब्वियस सी बात है स्टैटिक हो जाएगा, ये इसको जाम कर देगा, इसको चलने ही नहीं देगा। तो फ्लूइडिटी क्या हो गई? फ्लूइडिटी क्या हो गई? घट गई। कॉन्सेप्ट क्लियर है? इसका सारा लिखा जुखा आपको मिल जाएगा पीडीएफ में, पैनिक मत होइएगा। अगला देखिए, अब आप एक बात समझिएगा, मैं प्रोटीन्स के बारे में थोड़ी सी एक बात कर लेता हूं। अब आप कई बार देखे होंगे PLASMA MEMBRANE के साथ कुछ इस तरीके की प्रोटीन बनी होती है पेप्टाइडल फॉर्म की, कुछ आप देखते हो कि सोडियम पोटेशियम पंप होता है इसमें लगा होता है, वो भी एक तरीके की प्रोटीन होती है। कुछ आप देखोगे कि एक इसके ऊपर प्रोटीन होती है, इंटीग्रल प्रोटीन होती है, ठीक है, समझ में आई बात, पेरिफेरल प्रोटीन, और जो धसी हुई वो इंटीग्रल प्रोटीन, इंटेग्रिन, ठीक है। तो पहला सवाल तो मेरा ये है, ये प्रोटीन इसके ऊपर आई कैसे? या फिर आप कुछ ऐसे रिसेप्टर देखते होंगे जो इस तरीके से होते हैं, और ये जो रिसेप्टर होते हैं ये बिल्कुल भी, क्योंकि ये भाई चार्ज है, पोलर है, इसलिए इसके जो हार्मोन होंगे या कोई भी लाइगेंड होगा इसके ऊपर जब आकर के बाइंड करेगा तो इसके सरफेस पे ही रहेगा, सेल सरफेस रिसेप्टर्स ये इसके ऊपर ही रहेगा, इसके अंदर नहीं आने देगा। तो ये कहां से आते हैं? सवाल ये उठता है कि ये कहां से आते हैं। ये जरूरी भी है जानना, ऐसा तो नहीं है कि आप इसको, इस बात को बस इग्नोर करके छोड़ देंगे, इसका जानना भी बहुत जरूरी है। तो ये कहां से आते हैं? कुछ आइडिया, एनी रफ आइडिया? इसको समझने के लिए आपको मॉलिक्यूलर बायोलॉजी समझनी पड़ेगी, जेनेटिक्स समझना पड़ेगा, जीन्स को समझना पड़ेगा। अब कहेंगे ये कैसी बेतुकी बात कर रहा है, सही बात कर रहा हूं। देखिए प्रोटीन कैसे आई, ध्यान से समझिएगा। सेल के अंदर इस तरीके से क्रोमोसोम देखते हैं आप, क्रोमोसोम के अंदर डीएनए होता है। डीएनए का क्या होता है, रेप्लिकेशन हो जाता है। डीएनए जब रेप्लिकेट करता है तो एमआरएनए बनाता है, एमआरएनए से प्रोटीन बाहर आती है, यही प्रोटीन जाकर के सिचुएटेड हो जाती है यहाँ पे, यानी सेंट्रल डोगमा से आई है ये प्रोटीन। कॉन्सेप्ट बना रहा हूं, एक अलग नजरिए से दिखा रहा हूं चीज को। ये प्रोटीन जो है जाकर के सोडियम पोटेशियम पंप बनाती है, या इस तरीके से कुछ, इस तरीके से सर्पेंटाइन रिसेप्टर हो गया तो इसको बना देगी, इंटीग्रल प्रोटीन को बना देगी, पेरिफेरल प्रोटीन को बना देगी, या फिर सोडियम पोटेशियम पंप को बना देगी।
बात समझ में आई? Sodium potassium pump, sodium potassium pump क्या होता है? Sodium Na plus potassium pump क्या होता है? सोडियम में हमेशा से सोडियम पोटेशियम पंप बहुत ही इंपॉर्टेंट पंप है। अगर ये ना हो ना तो बहुत सारे काम नहीं हो पाएँगे बॉडी के। बेसोलेटरल मेम्ब्रेन पे इंटेस्टाइन में बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है ये। एसजीएलटी सब पढ़ाऊँगा हार्मोन में, तब समझाऊँगा, अभी बस थोड़ा सा फंक्शन बता दे रहा हूँ, क्योंकि अगली बार मैं जब प्रोटीन का जब सेक्शन ले रहा हूँ जो PLASMA MEMBRANE से जो एसोसिएटेड है उन प्रोटीन्स के बारे में बताऊँगा आपको। Integral protein, peripheral proteins, transmembrane protein को मैं अलग से बताऊँगा सेल कम्युनिकेशन में, जीपीसीआर वगैरह में। अभी बस ध्यान से सुन लो क्या बता रहा हूँ। तो ये जो सोडियम पोटेशियम पंप होता है वो सोडियम पोटेशियम, ये पहली बात तो ये जान लो कि ये प्रोटीन्स आई कैसे, बताया हूँ ना मैं आपको। क्रोमोसोम होता है, क्रोमोसोम के अंदर डीएनए होता है, डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, रेप्लिकेशन के बाद एमआरएनए बनता है, एमआरएनए से प्रोटीन बनती है, और वो प्रोटीन जाकर के सिचुएटेड हो जाती है PLASMA MEMBRANE सरफेस पे। कुछ सोडियम पोटेशियम पंप बना लेती है, कुछ जीपीसीआर या सर्पेंटाइन रिसेप्टर बना लेती है, कुछ इंटीग्रिन प्रोटीन बना लेती है, कुछ पेरिफेरल प्रोटीन बना लेती है। सोडियम पोटेशियम पंप, ये जो सोडियम पोटेशियम पंप होता है ना, वो चरखे की तरह नाचता है। जब चरखे की तरह नाचता है तो ये हमेशा से, ध्यान से सुन लीजिए, ये हमेशा से तीन सोडियम को अंदर फेंकता है, माफ कीजिएगा, तीन सोडियम को ये हमेशा से बाहर फेंकता है और दो पोटेशियम को अंदर लेता है। बात समझ में आई क्या बोला मैंने? इसको आप कैसे तैयार कर सकते हैं? नोकिया से, N O K I A, Nokia बड़े पॉपुलर निमोनिक है, हर दूसरा बंदा इसको इस्तेमाल करता है, ऐसा नहीं है कि मैंने कहीं से चुरा लिया है। Nokia, sodium outside potassium inside. Sodium हमेशा से बाहर फेंका जाता है और पोटेशियम हम क्यों होता है, कैसे होता है, ये सब अभी मत जानिएगा। ये जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी और जब depolarisation, repolarisation, resting membrane potential, action potential, तब समझाऊँगा। क्लियर हुई बात जो मैंने इतनी बताई है अभी? तो कोई भी सरफेस पर जब पास कर रही होती है चीजें तो उसका स्टेरॉइडल छोटा चार्ज होना, नॉन पोलर होना बहुत जरूरी होता है। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो आपका PLASMA MEMBRANE के ऊपर। और PLASMA MEMBRANE बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। प्लाज फॉस्फोलिपिड के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया, अब हम लोगों को एसोसिएटेड प्रोटीन्स के बारे में पढ़ना है। तो दोस्तों नोट्स बनाते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, और आज से ही डे वन से प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए। नहीं कि फॉर्म आएगा सितंबर में आएगा तब सोचा जाएगा। जब मैं नहीं सोच रहा हूं, अभी आपके लिए वीडियोस बना रहा हूं, तो आप क्यों सोच रहे हैं ड्रॉपर्स? ये जो मैं हाई टोन में बात कर रहा हूं ना आपसे इस वक्त, ऐसे लेक्चर बनाता नहीं था मैं, लेकिन अब आप लोगों के लिए स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा। तो ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।